हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीजें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों, क्या आप भी जानना चाहते हैं कि आपकी कुंडली में राजयोग या धन योग है? कौन सा रत्न आपका भाग्य उदय करवा सकता है? कहीं आपकी कुंडली में मंगल दोष, काल सर्प दोष या कोई शनि की साढ़े सती तो नहीं चल रही? अब आपके सभी सवालों के जवाब आपको मिलेंगे आपकी पर्सनल भृगु पत्रिका में, वो भी सिर्फ 501 रुपए में। साथ ही आपको मिलेगा आपके आने वाले 10 सालों का भविष्यफल भी। तो अपनी पर्सनल भृगु पत्रिका की डिजिटल कॉपी मंगवाने के लिए वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक के ऊपर क्लिक करें और अपना ऑर्डर प्लेस करें। यहां पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से हल्की लंबाई में नजर आ रही है और साथ ही साथ एक स्क्वायरिश टाइप की शेप बनाती हुई भी नजर आ रही है, जो इंडिकेट करती है एक हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को और साथ ही साथ थोड़ी एनालिटिक टाइप की पर्सनैलिटी को भी। और अगर देखा जाए इनकी फिंगर्स को तो आप यहाँ पर देख सकते हैं फिंगर्स के ऊपर काफी सारी सीधी खड़ी रेखाएं मौजूद हैं और सीधी खड़ी रेखाएं होना बहुत ही पॉजिटिव माना जाता है। ड्रॉ करके दिखाना चाहूंगा कि इन रेखाओं की मैं बात कर रहा हूं, ऐसी रेखाएं अगर सभी फैलेंजेस के ऊपर मौजूद हों तो नेटिव काफी मिलनसार स्वभाव का होता है। लंबाई की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फिंगर्स काफी अच्छी लेंथ में नजर आ रही हैं और अगर देखा जाए इनकी गुरु फिंगर को, गुरु फिंगर की लंबाई काफी अच्छी है और अगर हम कंपेयर करते हैं सूर्य फिंगर के साथ तो यहाँ पर आपको नजर आएगा इन दोनों फिंगर की लंबाई में ज्यादा डिफरेंस नजर नहीं आ रहा। बृहस्पति फिंगर अगर अच्छी लेंथ में हो तो नेटिव की लीडरशिप क्वालिटीज काफी अच्छी रहती हैं और इसी तरह से जब सूर्य फिंगर, यह वाली फिंगर अच्छी लेंथ में हो तो नेटिव के भीतर काफी अच्छी क्रिएटिव एंड आर्टिस्टिक क्वालिटीज रहती हैं। तो यहाँ दोनों तरह की क्वालिटीज इनके भीतर रहने की संभावनाएं हैं। बृहस्पति फिंगर भी काफी स्ट्रांग नजर आ रही है और इवन इनकी सूर्य फिंगर की लेंथ भी काफी अच्छी है। और अगर हम बात करते हैं इनकी शनि फिंगर की तो आप यहाँ पर देख सकते हैं शनि फिंगर हल्की सी टिल्टेड नजर आ रही है। शनि फिंगर अगर झुक रही हो तो नेटिव के भीतर थोड़ी वैराग्य की भावना रहने की संभावनाएं रहती हैं। ओवरऑल इनकी जो पर्सनालिटी है काफी हार्डवर्किंग रहेगी, मेहनती रहेगी। शनि फिंगर की थिकनेस काफी अच्छी है लेंथ में, या फिंगर कम नहीं है और हार्डवर्किंग टाइप की पर्सनालिटी को यह इंडिकेट कर रही है। बात करते हैं इनकी मरकरी फिंगर को। मरकरी फिंगर की अगर हम लेंथ की बात करें तो यहाँ पर सूर्य फिंगर के टॉप फैलेंज तक पहुँचती हुई यह फिंगर नजर आ रही है। मरकरी फिंगर बिल्कुल स्ट्रेट हो, अच्छी लेंथ में हो तो यह दर्शाती है कि नेटिव के कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत अच्छे रहेंगे। तो यहाँ पर कम्युनिकेशन स्किल्स में कोई भी दिक्कत नहीं है और इवन यह फिंगर बिजनेस एक्यूमेन को भी इंडिकेट करती है। ऐसे व्यक्ति का बिजनेस करने का जो कैपेबिलिटी है वो भी काफी स्ट्रांग रहती है। तो यहाँ पर फिंगर्स काफी पॉजिटिव नजर आ रही है इनके हैंड में, फिंगर्स के बीच में हल्के गैप्स नजर आ रहे हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह के गैप्स का होना दर्शाता है कि नेटिव थोड़ा सा इंडिपेंडेंट नेचर का होगा, थोड़ा सा जिद्दी स्वभाव ऐसे व्यक्ति का रहने की संभावनाएं रहती हैं जिनकी फिंगर्स में इस तरह के गैप्स हों। चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनके सभी माउंट्स को और इनकी सभी रेखाओं को। तो यहाँ पर अगर मैं एक लाइन ड्रॉ करता हूं तो कुछ इस तरह की एक रेखा यहाँ पर बनकर सामने आ रही है जिसमें कोई भी माउंट ज्यादा लो सेट होता हुआ नजर नहीं आ रहा। इवन मरकरी माउंट हल्का सा लो सेट है जिसका कोई बहुत ज्यादा नेगेटिव प्रभाव नहीं होगा। और खास चीज देखने वाली ये है कि इनके मरकरी माउंट के ऊपर भी काफी सारी खड़ी रेखाएं मौजूद हैं। इस तरह की खड़ी रेखाओं का होना काफी अच्छा माना जाता है। यहाँ पर अगर खड़ी रेखाएं हों तो नेटिव एक सिंपैथेटिक नेचर का पर्सन होता है, दूसरों की हेल्प करने वाली क्वालिटीज रहती हैं। ऐसी रेखाएं काफी क्लियर हो तो इन्हें हम मेडिकल स्टिग्माटा का नाम देते हैं, यानी कि ऐसे व्यक्ति के भीतर दूसरों की प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने की कैपेसिटी रहती है, हीलिंग पावर्स ऐसे व्यक्ति के भीतर रहती हैं। ऐसे नेटिव अपने शब्दों से, अपने कर्मों से, अपनी कंसल्टेशन या सलाह से लोगों की प्रॉब्लम्स को दूर कर सकते हैं। खासतौर पर डॉक्टर्स, नर्सेज, लॉयर्स, एस्ट्रोलॉजर्स, ऐसे लोगों के हाथ पर ऐसे चिन्ह होते हैं, या सोशल वर्कर्स के हाथ पर भी इस तरह का चिन्ह होने की संभावनाएं काफी ज्यादा रहती हैं। बात करते हैं इनके सूर्य माउंट की। सूर्य माउंट यहाँ पर हल्का सा दबता हुआ नजर आ रहा है, जिस वजह से यश मिलने में कमी रहती है। और खास तौर पर सूर्य माउंट के ऊपर इस तरह की रेखाएं का, रेखाओं का कटना बहुत ज्यादा फेवरेबल नहीं होता। अगर सूर्य रेखा कट रही है तो कई बार डिफेम होने की संभावनाएं भी रहती हैं। लेकिन एक अच्छी चीज यहाँ पर यह है कि एक लंबी सूर्य रेखा भी इनके हाथ में मौजूद है। यहाँ से यह रेखा शुरू हो रही है, बेशक इस रेखा में कुछ ओवरलैपिंग्स नजर आ रही हैं, लेकिन यह रेखा काफी ऊपर तक पहुँचती हुई जो बहुत अच्छे सोशल सर्कल को इंडिकेट करती है। ऐसे नेटिव की जो पहचान है, जो रिकॉग्निशन है, वो अथॉरिटेटिव लोगों के साथ हो सकती है। ऐसे नेटिव की जो अप्रोच है वो काफी अच्छी रहती है। बेशक यश थोड़ा सा कम मिलता है जब सूर्य माउंट दब रहा हो, लेकिन अगर यह रेखा अच्छी लंबाई में हो तो ऐसे व्यक्ति का फेम काफी अच्छा हो जाता है। धीरे धीरे जैसे जैसे ऐसे नेटिव की एज बढ़ती है, खासतौर पर 40 प्लस की एज से ऐसे नेटिव के यश को, जो ऐसे नेटिव का फेम है वो काफी ज्यादा बढ़ जाता है। बात करते हैं इनके शनि माउंट की, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं शनि माउंट का जो एरिया है उभरा हुआ नजर आ रहा है, बहुत ज्यादा वीक नहीं है। शनि फिंगर हल्की सी टिल्टेड थी, जिस वजह से थोड़ा सा हार्ड वर्क तो लाइफ में रहेगा, लेकिन शनि रेखा की अगर बात करें वो यहाँ पर थोड़ी सी वीक हो रही है। जिस तरह से इनके हाथ में लंबी सूर्य रेखा, अगर कोई ऐसी ही एक लंबी रेखा इस तरह से शनि माउंट तक भी पहुँच जाती तो लाइफ में कंफर्ट्स ही कंफर्ट्स आ जाते। यहाँ पर थोड़े से कंफर्ट्स जो हैं वो कम हो रहे हैं, क्योंकि शनि रेखा पहले तो थोड़ी सी वीक है, उसके बाद इस रेखा को स्ट्रेस लाइंस काफी सारी काट रही हैं। ऐसी सारी स्ट्रेस लाइंस का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की लाइफ में फाइनेंशियल अप्स एंड डाउन्स रह सकते हैं, हेल्थ से रिलेटेड प्रॉब्लम्स का सामना ऐसे नेटिव को काफी ज्यादा करना पड़ सकता है। बेशक पहचान और सोशल सर्कल अच्छा रहेगा, लेकिन काफी सारे स्ट्रगल और अप्स एंड डाउन्स का सामना भी इनको अपनी लाइफ में करना पड़ सकता है। बात करते हैं इनके बृहस्पति माउंट की, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यह जो एरिया है आपको सबसे ज्यादा प्रोमिनेंट नजर आएगा, उभरा हुआ नजर आएगा। यह माउंट अगर उभरा हुआ हो तो यह बहुत ही पॉजिटिव माउंट माना जाता है। ऐसा माउंट होने से नेटिव का जो रुझान है वो स्पिरिचुअलिटी की तरफ रहता है, धर्म कर्म के काम करना, स्पिरिचुअल बातें करना, और इस तरह का माउंट होने से नॉलेज बहुत अच्छी रहती है, नॉलेजेबल टाइप की पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की रहती है। एक चीज और देखने वाली है इनके हाथ में, वो है इनका अंगूठा। अंगूठे के ऊपर आपको यहाँ पर एक कंप्लीट यव का साइन बनता नजर आएगा। इस तरह का यव अगर यहाँ पर बन रहा हो तो यह यव का चिन्ह दर्शाता है कि नेटिव की छठी इंद्री भी सक्रिय रहेगी। सिक्स सेंस जिसको हम कहते हैं, आने वाली घटनाओं का पूर्व आभास हो जाता है ऐसे व्यक्ति को जिनके हाथ पर इस तरह का यव का साइन बन रहा हो और बृहस्पति माउंट भी स्ट्रांग हो। आने वाली घटनाओं के बारे में पहले से ही पता चल जाना, पूर्वाभास हो जाना, अनुमान हो जाना, ये चीज नॉर्मल रहती है ऐसे व्यक्ति की लाइफ में। और खासतौर पर एक नॉलेजेबल पर्सनैलिटी के तौर पर मैं देख पा रहा हूं इनके गुरु माउंट की वजह से। अब बात करते हैं इनकी हार्ट लाइन की। आप देख सकते हैं हार्ट की लाइन इस तरह से स्ट्रेट है बिल्कुल, और एक ब्रांच यहाँ पर विष्णु चिन्ह क्रिएट कर रही है। इस तरह का जो सिंबल है जो बिल्कुल हार्ट लाइन के एंड में बनता है, जिसको हम विष्णु चिन्ह कहते हैं, विष्णु सिंबल का नाम दिया जाता है। ऐसा चिन्ह अगर किसी व्यक्ति के हाथ पर हो तो ऐसा नेटिव लाइफ में काफी अच्छी तरक्की पर पहुँच जाता है। लेकिन अगर ऐसा नेटिव गलत रास्ते पर चलकर धन कमाने की कोशिश करे, कोई भी अनफेयर मीन्स का यूज कर कर धन कमाए, तो काफी सारी दिक्कतें भी लाइफ में आ सकती हैं, प्रोग्रेस जो है रुक सकती है, अड़चने आ सकती हैं लाइफ में। इसलिए जिनकी भी हथेली पर ऐसा विष्णु सिंबल बनता है उन्हें हमेशा यही सुजेस्ट करता हूं कि लाइफ में गलत रास्ते पर चलकर कभी भी धन कमाने की कोशिश ना करें, अदरवाइज प्रॉब्लम्स बढ़ जाएंगी लाइफ में। और आप यहाँ पर देख सकते हैं इनकी हार्ट की लाइन स्ट्रेट सीधा बृहस्पति माउंट पर पहुँच रही है। ऐसे व्यक्ति दिल से स्पिरिचुअल होते हैं, ऑनेस्ट एंड लॉयल होते हैं। तो यहाँ पर यह बहुत ही अच्छा चिन्ह है इस लाइन का, सीधा गुरु माउंट तक पहुँचना। और अगर देखा जाए तो थोड़ी सी वीकनेस इस रेखा में यहाँ पर आ रही है, थोड़ी सी ओवरलैपिंग्स हो रही हैं। यह जो एज रहेगी लगभग 55 के आसपास की एज, यहाँ पर हार्ट से रिलेटेड कुछ दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है, ब्लड प्रेशर जैसी प्रॉब्लम होने की संभावनाएँ बढ़ जाती हैं जब हार्ट की लाइन में इस तरह की ओवरलैपिंग्स हों। अब बात करते हैं इनके, इनकी मेन लाइंस की, जिसमें इनकी माइंड लाइन की बात करेंगे अभी। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस रेखा में एक हल्का सा ओवरलैप नजर आ रहा है, लेकिन काफी लंबी रेखा। माइंड बहुत शार्प रहेगा। सबसे मेन चीज है यहाँ पर राहु रेखाएँ, जो रेखाएँ इनकी इस रेखा को काट रही हैं या टच कर रही हैं, ये रेखाएँ काफी ज्यादा इन्फ्लुएंस क्रिएट करती हैं अपना। ऐसी रेखाएँ होने से नेटिव को थोड़ा सा स्ट्रेस रह सकता है, स्ट्रेस रहने की संभावनाएँ। साथ ही साथ एक रेखा और चल रही है इनके हाथ में, डबल माइंड की लाइन है, थोड़ी सी ओवर इमेजिनेशन रहेगी। ऐसी जिनके हाथ में दो रेखाएँ हो माइंड की, ऐसे व्यक्ति के भीतर दोहरी प्रतिभा रहती है, ऐसे व्यक्ति के अंदर कोई ना कोई हिडन टैलेंट भी होता है। अगर अपनी इन इमेजिनेशंस को, अपने हिडन टैलेंट को बाहर लेकर आते हैं, तब तो ऐसे नेटिव को कोई दिक्कत नहीं होती, अदरवाइज थोड़ी सी एंग्जाइटी और स्ट्रेस की दिक्कत का सामना इनको करना पड़ सकता है। और आगे बात करते हैं इनकी लाइन ऑफ लाइफ की। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो इनकी लाइन लाइफ की लाइन है उसमें और इनकी जो लाइन ऑफ माइंड है, दोनों में काफी क्लियर गैप नजर आ रहा है। ये जो लाइन है लाइफ की लाइन है और ये जो लाइन है माइंड की है, दोनों के बीच में काफी अच्छा गैप है, जिस वजह से काफी इंडिपेंडेंट टाइप की नेचर, मनमर्जी के मालिक होते हैं ऐसे व्यक्ति, थोड़ा सा जिद्दी स्वभाव भी रहता है। और अगर हम बात करें लाइफ लाइन की लंबाई की, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं लाइफ लाइन यहाँ पर काफी अच्छी लेंथ में नजर आ रही है। इस एरिया में आपको एक फिश जैसा सिंबल भी बनता नजर आएगा और ये लाइन लगभग 80 की एज को इंडिकेट करती है। ऐसा फिश का सिंबल अगर हाथ पर बने तो ऐसे व्यक्ति विदेश यात्राएँ करते हैं, लंबी दूरी की ट्रैवलिंग रहती है और अचानक धन लाभ होने की संभावनाएँ भी काफी ज्यादा बढ़ जाती हैं। और इस रेखा पर ऊपर की तरफ चलने वाली काफी सारी ब्रांचेस मौजूद हैं। ऐसी ब्रांचेस होने से नेटिव को लाइफ में काफी तरक्की मिलती है, यह ब्रांचेस काफी बेनिफिक मानी जाती हैं। और अगर हम वीनस की बात करें तो वीनस माउंट के ऊपर काफी सारी ऐसी बारीक रेखाएँ मैरिड लाइफ में दिक्कतें क्रिएट कर सकती हैं, फैमिली की तरफ से मिलने वाले सुखों में कमी करती हैं, लेकिन ओवरऑल फाइनेंसेस अच्छे रहेंगे, फाइनेंशियल ऐसे व्यक्ति का अच्छा रहता है, फाइनेंशियल स्कोप अच्छा रहता है। यहाँ पर अगर यह अमाउंट उभरा हुआ थोड़ा सा खर्चीला भी ऐसा पर्सन हो सकता है। बात करते हैं कि मून माउंट की, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं मून माउंट पर ऐसी अपवर्ड जाने वाली रेखाएँ मौजूद हैं। ऐसी रेखाएँ होने से लंबी दूरी की यात्राएँ काफी ज्यादा बढ़ जाती हैं। ऐसे व्यक्ति को लाइफ में काफी ज्यादा ट्रैवल करना पड़ता है और फॉरेन ट्रैवल के चांसेस भी लाइफ में कई बार मिलते हैं। तो दोस्तों यह कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।